दोस्तों आप देख रहे हैं बाबा दर्शन न्यूज बाबा दर्शन न्यूज से मैं एनाम उल्लाखा अभी मैं रोहतास दिला के शिवशागर परखंड में शिवशागर के मंडल परवक्ता के रूप में हमारे बीच है संजय कुमार दूबे काफी दिनों से पाटी में सक्रिये हैं उन्होंने पाटी को अपना समय दिया साथ-साथ अपने उन तजरुबों को भी दिया और लिया मैं उन्हीं से जानना चाहते हैं कि आपको जो पाटी परवक्ता बनाया गया है तो उसमें आप कया करे? परे हिंद्वीकों क्यों हुआ है मुअ पातु इंदूस्तान यह पूरती जी करही विए उनके लिए लिए लिकिन्स न्हें करें entferिव हैं MR प्रोर्ण बहुरोंत से फिर दुवडारा सरकार वने मौदी जी gosta हम लूब दिन रात में खरक खरकर है और आप और भी किसी पत पर हैं पहले हम जो हस्तों की किसान मोर्चा के महामंत्री भी रहा चुके हैं सुषागर मंदल का उसमें भी हम किसानों के लिए बहुत काम किये एक सवाल है कि महंगाई बहुत बड़ी एक इश्यू बनती जा रही है अभी पियाज जो है 70 रुपय किलो है जितनी भी सेकुलर पार्टियां है सब ठीकरा फोल रही है मोदी जी के उपर की मोदी जी महंगाई ला रहे है या मतब बहुत सारा का का कहा जाए आम आदमी पार्टी जो है आप एक परवक्ता बने है मंडल परवक्ता है शिवशागर के तो आम आदमी पार्टी के अर्विंद केजरिवाल जी शराब के मुद्दे पर जो है अपना उनको ED या CBI ने उनको बुलाया है तो उस पर लोग कर रहे कि मोदी जी की करवाई मोदी जी की करवाई नहीं है CBI आपको इंटेलिजेंस ब्यूरो जो है खुफिया विभाज वो आप सोतंत्र है उसका काम है वही करना और उसमें जो है सराब घोटाले में उनका मनिश्व सोदिया जी डिप्रिसियम उसमें सनलिप्त है और वह एक भरस्टा चार पार्टी है जिसका नेर्टुत्र आपको अर्विनिक के जिरिवाल कर रहे हैं और उनके पाटी में सारा क्रिमनल्स और सारे चोटे लोग भरे हैं और जहां तक प्याज की सवाल है तो सवाल है कि भाई किसान यहां पैदवार कम होगा तो बाहर से मांगाना पड़ेगा तो बाहर से संजय कुमार दुबे जी अब लास सवाल आप से यह है आम आदमी पार्टी के नेता कह रहे हैं कि भारत के अंदर आम आदमी पार्टी पूरे में फैल जाएगी इसलिए मोदी जी को अर्विन्द केजरिवाल जी से डर रहे हैं नहीं नहीं ऐसा बात नहीं है वो पंजाब म पाता साफ हो जाएगा और दिली में भी जो है वो जो कर रहे हैं उससव के सामने है बहुत जल्दिम उनके सरकार जो है सो दिली से भी कबर जाएगा पूरे हिंदुस्तानिम का तो उनका सपना अधूरा रह जाएगा यह संजय कुमार दूबे जी थे मंडल परवक्ता है और इन्होंने बहुत सारी बातों पर चर्चा की कैमरामेन कामरान कुरेशी के साथ मैं एनाम उल्ला खान अगर आप इस वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो फेस्बुक पेज को लाइक कीजिए और वीडियो को शेर कीजिए अगर आप इस वीडियो को यूटुब पर देख रहे हैं तो यूटुब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के आइकॉन को दबाईए झाल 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 झाल